आज की खबरों का सिलसिला इनके अलावा बैठक में बवीना थाना अंदर गस्त समस्त ग्राम पंचायतों के ग्राम प्रधान जन प्रदिनिदी समास सेवी ब्यापारी और पत्रकारता था गणमान नागरिक और धरम गुरू भी मौजूद रहे बैठक को संबोदित करते हुए छेतरादी कारी सदर प्रिग्या पाठक ने कहा कि आगामी साथ मार्च को होली का देहन एवं आठ मार्च को रंगों की होली का परव है वहीं इनी तारीखों में मुसलिम समुदाय का परव शवेवारात भी है अक्सर हिंदू और मुसलिम परव एक साथ पढ़ रहे हैं उन्होंने कहा कि एनेकता में एक ताहिंद की विसेश्ता इसलिए हमें सभी धर्मों का सम्मान करते हुए एक दूसरे के तेवारों का भी सम्मान करना चाहिए उन्होंने सबीजे अबिल करते हुए कहा कि एक साथ पढ़ने वाले परवों के दोरान सभी लोग आपसी सोहार्द और भाईचारे का परीचे दें सोसल मीडिया पर किसी भी धर्म के खिलाब कोई भी पोस्ट फॉर्वर्ड ना करें बढ़काओ पोस्ट आने पर इसकी जानकारी तुरंत पुलिस को दें उन्होंने चेतावनी देते हुए कहा कि तेवारों के मौके पर किसी भी प्रकार की अराजकता बरदास्त नहीं की जाएगी साथी साथ उन्होंने शराब की दुकानों की नगरानी के लिए थाना प्रभारी को आदेशित भी किया बैटक में बवीना थाना प्रभारी निरिक्षक असोक कुमार सींग, उप निरिक्षक अनोजयादव, कृष्ण कुमार, राजेंदर रण्यन, रावेंदर मिस्रा और वैदोरा चौकी प्रभारी संजय दुबे, भेल चौकी प्रभारी प्रकास सींग मौजूद रहे तो बहीं जन पृतिनिधियों में बवीना रूलर प्रधान दीन देयाल पहलवान, भाजपा मंडल अध्यक्ष पलविंदर सींग नंदा बैदोरा बलोरा प्रधान धर्मेंदर राय डब्बू, जामा मस्जिद बवीना के सदर यूसुफ राइन, उर्व प्रधान मदन सिंग दद्दू, शौकत अली पहलवान, हाजी मुन्ना खान, हाजी सलीम राइन, गुलफान कुरेशी, शाहरुक मंसूरी, अनल कुमार सराफा वाजार एसोसियेशन के अध्यक्ष, आसीज जनकलन, बजरंग दल बवीना के अनीकेत यादव, हैमंत साहु पोपो, अभी सेक यादव समेत, गरामिल पत्रकार एसोसियेशन के तैसील अध्यक्ष, सैले सौनू से भरे, नगर कारकारणी के महामंतरी, मुहम्मद हनी नईम खान, सुमित कुमार साहु, आरिप मनसूरी, रफीक राइन और मुकेस मोदी आदी मौजूद रहे, अंत में सभी का आवार थाना प्रभारी निरिक शक बवीना असोक कुमार सिंग ने व्यक्त किया, नबोदय पलस टाइम्स के लिए बवीना से शैले सौनू से भरे क साथ गौरप कुमार की रिपोर्ट